अगर मन में कुछ करने का जज्बा हो तो कोई मुश्किल आड़े नहीं आती। जी हाँ, ऐसी ही कुछ कहानी अमरोहा की तीन बेटियों ने भी रची है, जो ना खुद अपने दम पर पढ़ाई कर रही हैं, बल्कि गांव के गरीब बच्चों को भी उन्होंने पढ़ाने का बीड़ा उठा रखा है। इन बेटियों को जज्बे को देखकर तमाम लोग अब इनके साथ हो लिए हैं। यही नहीं, एक एनजीओ ने भी इन बेटियों को पढ़ाने की जिम्मेदारी के साथ साथ गांव के और बच्चों का भी भविष्य संवारने का फैसला लिया है।
बस यही कहना चाहूँगी कि हमें ये दी पढ़ाती हैं, बहुत काफ़ी दिनों से पढ़ाती है और हमें इनसे पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। हमें इनसे पढ़ने में बहुत दिलचस्पी होती है और जब भी कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें बहुत अच्छे से समझाती हैं और एक्चुअली क्या कहते हैं, खुद भी पढ़ती हैं और कोचिंग वगैरह भी जाती हैं, फिर भी हमें टाइम दे पाती हैं पढ़ाने का।
हम व्यस्त होने के कारण बच्चों को टाइम नहीं दे पाते थे, तो जब से इन गर्ल्स ने पढ़ाना शुरू किया तो हमारे बच्चे सब अब प्रत्यक्ष रूप से बढ़े हैं। अब बच्चों का टेस्ट लेते हैं, हम भी लेते हैं। हमारे जो ये गर्ल्स हैं, हमारे जो पेरेंट्स थे, हमारे जो ब्रदर्स वगैरह हैं, तो टेस्ट में 100 में से 100 मार्क्स ला रहे हैं मेरे बच्चे। मैं 4 बच्चों का पेरेंट्स हूँ, इनमें 4 बच्चों के गार्जियंस हैं, मैं पापा हूँ, और चारों बच्चे मेरे इन बच्चों से सीख के बहुत आगे बढ़ गए। स्कूल में भी टॉप आते हैं और जो इनकी हेजिटेशन थी वो बाहर हो गई। और
मैंने अपने मोहल्ले के बच्चों को इकट्ठा किया, जिससे मैंने एक टेस्ट लिया। उसमें टेस्ट में मैंने पाया कि बच्चों को स्कूल से अलग एजुकेशन की ज़रूरत है। तो मैंने एक 15 से 20 बच्चों की टीम बनाई, जिसमें कि वो 8th, 9th और 10th के बच्चे शामिल थे। मेरा फेवरेट सब्जेक्ट मैथ और केमिस्ट्री था, इसलिए मैंने ज़्यादा फोकस करा वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ पे किया है। और फिर मैं स्कूल से आने के बाद में घर का काम न करके बच्चों को ही पढ़ाती हूँ। 4 बजे का मेरा टाइम है बच्चों को पढ़ाने का, और जिसमें कि मुझे गंभीर सिंह, SDM गंभीर सिंह ने और मेरे पापा जी ने भी बहुत ज़्यादा सहयोग दिया है पढ़ाने में, मतलब घर का काम नहीं कराया है, बच्चों को पढ़ाने के लिए बोला है।
क्योंकि एजुकेशन से देखने से पता चला था कि बच्चे थोड़े मतलब सही लेवल पर नहीं आ रहे हैं पढ़ाई के साथ अपने। इससे बाहर से हमारे जो SDM sir आते हैं गंभीर सिंह, उन्होंने बताया कि बच्चों को पढ़ाएं आप, उससे आपकी भी एजुकेशन अच्छी होगी और बच्चे भी साथ में आगे बढ़ेंगे। इसी से पता चला हमें कि बच्चों को पढ़ाना ज़रूरी है। उसी के साथ हमने अपनी पढ़ाई भी की और बच्चों को भी पढ़ाया और मतलब काफ़ी सारे बच्चों का टेस्ट वगैरह भी करते लेते थे, जिससे पता चलता था बच्चे कुछ सुधार कर भी रहे हैं या नहीं।
ये सर हम बच्चों को पढ़ाते हैं, हमें बहुत बेनिफिट होता है इससे। और हम बच्चों को मैथ ज़्यादातर पढ़ाते हैं, मैथ और फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ाते हैं बच्चों को। सभी बच्चे बहुत अच्छे से पढ़ते हैं। सभी बच्चों को में जो देखने के लिए मिलता है हमें उससे ज़्यादा नॉलेज होती है बच्चों को पढ़ाते हैं तो।
और हम फ्री टाइम में बच्चों को फ्री पढ़ाते हैं, कोई पैसा नहीं लेते हैं उनसे।
इन बच्चों के में आप क्या परिवर्तन देखते हैं कि जो आपकी संस्था ने सहयोग किया है?
नहीं, बहुत परिवर्तन देखते हैं। वो जो बच्चियाँ इस टाइम परिवर्तन पाठशालाओं में हमारे पढ़ाती हैं, जो अपनी पढ़ाई के लिए भी परेशान थी, उनकी आगे पढ़ाई नहीं जारी हो पा रही थी, उन लोगों में इतना मतलब आत्मविश्वास आया है अपनी शिक्षा के प्रति और आगे अपने लक्ष्य को पहुंचने के लिए। उसके बाद उस गांव में इतने परिवर्तन आए हैं जहां वो जो छोटे बच्चे, मतलब एक तरीके से देख लीजिए कि बड़े बच्चे छोटों को पढ़ा रहे हैं, छोटे सबसे छोटे बच्चों को पढ़ा रहे हैं। इस तरह से ऐसा माहौल बन गया है कि शिक्षा क्रांति इसी आ गई है। और ऐसी क्रांति एक ही गांव में नहीं है, हमारे अन्य जिलों के मतलब काफ़ी गाँवों में ये क्रांति आ चुकी है कि वहाँ पूरा माहौल ऐसा बना हुआ है कि हम शाम को अगर जाते हैं तो देखते हैं बच्चे पढ़ते हुए मिलते हैं।